नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों, इस साल के Current Affairs के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 क्वेश्चन की सीरीज चल रही है, इस क्वेश्चन सीरीज का हम पंद्रहवां पार्ट लेकर आए हैं। इससे पहले हम चौदह पार्ट अपलोड कर चुके हैं, तो यदि आपने हमारे पुराने वीडियो नहीं देखे तो आप हमारे पुराने वीडियो भी देख सकते हैं। और दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने जितने भी क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं ना, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं और इन सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में हल करेंगे। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक फोरम यानी कि डब्ल्यू ई एफ के द्वारा जारी वैश्विक सामाजिक बदलाव सूचकांक 2020 में भारत का स्थान कौन सा है? तो देखो दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो लेक्चर में लाया हूं, यदि आपको पहले से किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लगाएं, इसके बाद मैं आंसर बताऊंगा। और क्वेश्चन के रिलेशन में जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बन सकते हैं उन सभी फैक्टों को समझाऊंगा। तो देखो दोस्तों, मैं आपको सारी डिटेल बता देता हूं। जो वैश्विक सामाजिक बदलाव सूचकांक होता है ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो ये डब्ल्यू ई एफ यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। इसमें यदि हम बात करें अपने देश भारत की रैंकिंग की, तो इस साल 2020 में अपने देश भारत की रैंकिंग है छिहत्तरवीं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। एक्चुअल में इस इंडेक्स में बयासी देशों में, ठीक है, बयासी देशों में अपने भारत की रैंकिंग क्या है तो छिहत्तरवीं है, ठीक है। यदि हम बात करें इस इंडेक्स में पहले स्थान पर कौन सा देश है, तो पहले स्थान पर है डेनमार्क देश, ठीक है। और ये जो इंडेक्स है ये स्वास्थ्य, शिक्षा, टेक्नोलॉजी और सुरक्षा का मूल्यांकन करके तैयार किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने T H double E mobile app launch किया है? तो देखिए दोस्तों, टी एच डबल ई यानी कि थी मोबाइल ऐप जो है ये किस राज्य ने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है तमिलनाडु राज्य सरकार ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, जो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं, क्या नाम है उनका? तो के पलानीस्वामी उनका नाम है। और इन्होंने जो है आपातकालीन स्थिति से निपटने के लिए थी मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है, ठीक है। ये जो ऐप है इसकी मदद से आग लगने पर, तूफान आने पर, गैस लीक होने पर या किसी भी प्राकृतिक आपदा या फिर आपातकालीन स्थिति में मदद मिलेगी। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर बात हुई है तमिलनाडु राज्य की, तो जो तमिलनाडु है इसकी राजधानी क्या है? चेन्नई है। यहाँ के मुख्यमंत्री मैं आपको बता चुका हूँ कौन है, के पलानीस्वामी है। और यहाँ के राज्यपाल कौन है? तो बनवारी लाल पुरोहित जो हैं यहाँ के राज्यपाल हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने बच्चों और महिलाओं की सुरक्षा के लिए अभयम मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो देखो दोस्तों, आंध्र प्रदेश सरकार ने कैब और ऑटो में सफ़र करने वाली महिलाओं एवं बच्चों की सुरक्षा के लिए अभयम मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, बात यहाँ पर हुई है आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है? अमरावती। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो वाई एस जगन मोहन रेड्डी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ के गवर्नर कौन है? तो विश्वभूषण हरिचंद्रन जो हैं ये आंध्र प्रदेश के गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्कर पुरस्कार 2020 में किस फिल्म ने बेस्ट पिक्चर का अवार्ड जीता है? तो देखो दोस्तों, ऑस्कर पुरस्कार 2020 की यदि हम बात करें तो इस साल इसका कौन सा वर्जन था? तो 92वां वर्जन था, ठीक है, 92वां वर्जन था। और ऑस्कर पुरस्कार 2020 में बेस्ट पिक्चर का अवार्ड जीता है पैरासाइट मूवी ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और जो पैरासाइट मूवी है ये एक साउथ कोरिया की मूवी है, ठीक है, ये साउथ कोरिया की मूवी है। और देखो दोस्तों, ऑस्कर पुरस्कार 2020 में बेस्ट डायरेक्टर, बेस्ट एक्टर और बेस्ट एक्टर्स तीनों हमें पता होना चाहिए। तो बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसने जीता है? तो वोंग जून हो ने जीता है, ठीक है। इन्होंने कौन सी मूवी डायरेक्ट की थी? तो पैरासाइट मूवी ही इन्होंने डायरेक्ट की थी, ठीक है। और बेस्ट एक्टर का अवार्ड जीता है जोकिन फोनिक्स ने, और जो है इन्होंने जोकर फिल्म में एक्टिंग की थी, ठीक है। और बेस्ट एक्टर्स का अवार्ड किसने जीता है? तो रेनी जेलवेगर ने जीता है, ठीक है। इन्होंने जो है जूडी फिल्म में एक्टिंग की थी। तो ये तीन चार फैक्ट हैं, तीनों आपको याद रखना है, ये आपके एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री सादिक अल महदी का निधन हो गया है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि हाल ही में सादिक अल महदी का निधन हो गया है। ये जो है ये सूडान देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, इस क्वेश्चन में बात हुई है सूडान की, तो जो सूडान देश है ये अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है, ठीक है। यहाँ की करेंसी क्या है? तो सूडानी पाउंड यहाँ की करेंसी है। और यहाँ की राजधानी क्या है? तो खार्तूम जो है ये सूडान की राजधानी है। और वर्तमान में सूडान के प्रधानमंत्री कौन है? तो अब्दुल्ला हामडोक जो हैं ये वर्तमान में सूडान देश के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, मेमथ ऑपरेशन किससे संबंधित है? तो देखो दोस्तों, जो मेमथ ऑपरेशन है ना ये कोविड नाइन्टीन से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, जो मेमथ ऑपरेशन है ये कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को विश्व स्तर पर पहुंचाने से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, 2020 में किसे जर्मन बुक ट्रेड के शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों 2020 में जर्मन बुक ट्रेड के शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है अमर्त्य सेन को। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, जो जर्मन बुक ट्रेड है ये जर्मनी की एक संस्था है और इसके द्वारा 1950 से ये पुरस्कार दिया जा रहा है, ठीक है। जर्मन बुक ट्रेड जो है जर्मनी की एक संस्था है और इसके द्वारा 1950 से ये शांति पुरस्कार दिया जा रहा है। और अमर्त्य सेन के बारे में यदि हम बात करें तो अमर्त्य सेन के बारे में सभी लोग जानते होंगे, ये भारत के फेमस अर्थशास्त्री हैं। इनको जो है उन्नीस सौ अंठानवे में, याद रखना, इनको उन्नीस सौ में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया था और इनको जो है उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत रत्न दिया गया था, ठीक है। इनको जो है उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत रत्न दिया गया था। ये दो एक्स्ट्रा फैक्ट जो मैंने बताए हैं ना अमर्त्य सेन के बारे में, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत की प्रसिद्ध आईटी कंपनी टीसीएस के संस्थापक का निधन हो गया है, इनका नाम क्या था? तो देखो दोस्तों, टीसीएस के जो संस्थापक थे इनका नाम था फकीर चंद्र कोहली, ठीक है, और इनका जो है हाल ही में निधन हो गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, जो फकीर चंद्र कोहली है ना, इनको भारतीय आईटी इंडस्ट्री का पिता कहा जाता है, ठीक है। दोस्तों इस क्वेश्चन में बात हुई है टीसीएस कंपनी की, तो जो टीसीएस कंपनी है ये क्या है? तो ये एक भारतीय कंपनी है और इसका फुल फॉर्म क्या होता है टीसीएस का? तो टाटा कंसल्टेंसी सर्विस इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अड़सठ में। इसका हेडक्वार्टर जो है ये मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है और वर्तमान में इसके एमडी एंड सीईओ कौन है? तो राजेश गोपीनाथन जो है वर्तमान में इसके एमडी एंड सीईओ हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लॉन्च चर्चित पुस्तक Wuhan diary dispatch quarantine city के लेखक कौन हैं? तो देखो दोस्तों, हाल ही में वुहान डायरी नामक एक पुस्तक लॉन्च की गई है और इस पुस्तक के राइटर का नाम है फोंग फोंग। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और ये फोंग पोंग जो हैं ये चीन के राइटर हैं, ठीक है, ये चीन के राइटर हैं। देखो दोस्तों, कोरोना वायरस जो है ये चीन के वुहान शहर से फैला है, ठीक है। और जब ये वायरस फैला था तब वुहान शहर में टोटल साठ दिन के लिए लॉकडाउन किया गया था, ठीक है। तो इन साठ दिनों में वुहान शहर के लोगों की क्या हालत थी, वो हालत जो है इस पुस्तक में बताई गई है। और ये जो वुहान डायरी पुस्तक है इसका जो है लगभग पंद्रह भाषाओं में ट्रांसलेशन भी हो चुका है और इस पुस्तक को जो है भारत में भी लॉन्च किया गया है, ठीक है। इस पुस्तक को भारत में भी लॉन्च किया गया है। तो चूंकि ये पुस्तक जो है इसका रिलेशन कोरोना वायरस से है और कोरोना वायरस जो है अपने आप में एक ट्रेंडिंग टॉपिक है, तो आप इस पुस्तक के बारे में याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नदी के नीचे भारत की पहली फोर लेन सुरंग के निर्माण को मंजूरी मिल गई है? तो देखो दोस्तों, ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे, ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे गोहपुर एन एच फिफ्टी टू को ऊपरी असम में नुमालीगढ़ एन एच थर्टी सेवन से जोड़ने के लिए भारत की पहली फोर लेन सुरंग के निर्माण को मंजूरी मिल गई है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका के नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि एन एस ए कौन बने हैं? तो देखो दोस्तों, अमेरिका के नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बन गए हैं जैक सुलिवान। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, मेरे सपनों का भारत पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो देखिए दोस्तों, मेरे सपनों का भारत जो पुस्तक है ये लिखी गई है तरुण विजय के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। ये जो पुस्तक है ये गांधी जी की विचारधारा पर लिखी गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाफे के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो देखो दोस्तों, टाफे के ब्रांड एम्बेसडर हैं अक्षय कुमार। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, जो टाफे है ये भारत की दूसरी सबसे बड़ी ट्रैक्टर निर्माता कंपनी है, ठीक है। ये भारत की दूसरी सबसे बड़ी ट्रैक्टर निर्माता कंपनी है और इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो अक्षय कुमार हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के सांसद डॉक्टर गौरव शर्मा विदेशी धरती पर संस्कृत में शपथ लेने वाले भारतीय मूल के पहले सांसद बन गए हैं? तो देखो दोस्तों, विदेशी धरती पर संस्कृत में शपथ लेने वाले भारतीय मूल के पहले सांसद कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं गौरव शर्मा, ठीक है। और ये किस देश के सांसद बने हैं? तो ये न्यूजीलैंड के सांसद बने हैं। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, जो गौरव शर्मा है ना, ये हिमाचल प्रदेश के मूल निवासी हैं, ठीक है, हिमाचल प्रदेश के मूल निवासी हैं और ये न्यूजीलैंड में हुए चुनाव में लेबर पार्टी से सांसद चुने गए हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर बात हुई है न्यूजीलैंड देश की, तो जो न्यूजीलैंड है इसकी राजधानी क्या है? तो वेलिंगटन इसकी राजधानी है। यहाँ की करेंसी क्या है? तो न्यूजीलैंड डॉलर जो है यहाँ की करेंसी है। और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? तो जेसिंडा अर्डर्न जो है यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, जेबीएल की ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो देखो दोस्तों, जो जेबीएल कंपनी है ये साउंड बनाने की इंटरनेशनल लेवल की कंपनी है, ठीक है, साउंड बनाने की इंटरनेशनल लेवल की कंपनी है। और इसकी जो ब्रांड एम्बेसडर है वो है सारा अली खान। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, लिविंग आर्ट कंपनी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो देखो दोस्तों, लिविंग आर्ट कंपनी के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं सौरभ गांगुली। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखो दोस्तों, सौरभ गांगुली के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए कि ये वर्तमान में बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं, ठीक है, ये वर्तमान में बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं। और जो लिविंग आर्ट कंपनी है ये मास्क बनाने वाली कंपनी है, ठीक है, ये जो है ये मास्क बनाने वाली कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में साबरमती घाट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो दोस्तों साबरमती घाट का नाम बदलकर रखा गया है अटल घाट। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये तो सभी लोग जानते हैं कि साबरमती घाट कहाँ पर स्थित है, तो ये गुजरात में स्थित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत के किस टाइगर रिजर्व ने बाघों की आबादी को दोगुना करने के लिए टी एक्स टू अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है? तो देखो दोस्तों, जो पीलीभीत टाइगर रिजर्व है इसने जो है बाघों की आबादी को दोगुना करने के लिए टी एक्स टू अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और जो पीलीभीत टाइगर रिजर्व है यह किस स्टेट में स्थित है? तो ये जो है ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के गुड़गांव और मेवात शहर के नए नाम क्रमशः हैं। तो देखिए दोस्तों, जो हरियाणा का गुड़गांव शहर है इसका नाम तो हम लोग जानते हैं कि इसका नया नाम क्या है, गुरुग्राम है, ठीक है। लेकिन जो हरियाणा का मेवात शहर है इसका नाम रखा गया है नूह, ठीक है। तो गुरुग्राम और नूह जो है ये गुड़गांव और मेवात शहर के नए नाम हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों।
अगला हमारा क्वेश्चन है, मानव पूंजी सूचकांक 2020 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो देखो दोस्तों, मानव पूंजी सूचकांक 2020 में भारत रहा है 116वें स्थान पर। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखो दोस्तों, ये जो सूचकांक है ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो ये सूचकांक जो है वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। ये जो सूचकांक है ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी किया जाता है। इस सूचकांक में यदि हम टॉप थ्री देशों की बात करें तो जो सिंगापुर है ये पहले स्थान पर है, हांगकांग दूसरे स्थान पर है और जापान जो है ये तीसरे स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने हिम सुरक्षा अभियान की शुरुआत की है? तो देखो दोस्तों, हिम सुरक्षा अभियान की शुरुआत की है हिमाचल प्रदेश ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखो दोस्तों, इस अभियान के तहत जो है कोविड नाइन्टीन महामारी के बारे में लोगों को जागरूक किया जाएगा, साथ ही हर घर के व्यक्ति की स्वास्थ्य की जांच भी की जाएगी, ठीक है। आ, अब इसकी शुरुआत किसने की है? तो हिमाचल प्रदेश राज्य ने की है। और तो देखिए दोस्तों, जो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है वो क्या है? शिमला है। यहाँ के वर्तमान में सीएम कौन है? तो जयराम ठाकुर हैं। और वर्तमान में यहाँ के गवर्नर कौन है? तो बंडारू दत्तात्रेय जो हैं ये हिमाचल प्रदेश के वर्तमान में गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेंगलुरु शहर में खालिस्तान की एक नई प्रजाति की खोज की गई है जिसे स्पेरोथेका बेंगलुरु नाम दिया गया है। तो देखो दोस्तों, बेंगलुरु शहर में मेंढक की एक नई प्रजाति की खोज की गई है और इसको जो है स्पेरोथेका बेंगलुरु नाम दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोयले से बिजली उत्पादन करने वाला पहला अरब देश कौन बन गया है? तो देखो दोस्तों, कोयले से बिजली उत्पादन करने वाला पहला अरब देश बन गया है यूएई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, जो यूएई है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो यूनाइटेड अरब अमीरात होता है, हिंदी में इसको कहा जाता है संयुक्त अरब अमीरात, ठीक है। और जो संयुक्त अरब अमीरात है ये एशिया महाद्वीप में स्थित है। इसकी राजधानी क्या है? तो अबू धाबी है, ठीक है। यहाँ की करेंसी क्या है? तो यूएई दिरहम जो है यहाँ की करेंसी है। और वर्तमान में यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? तो शेख खलीफा बिन जायद अल नाहयान जो है ये राष्ट्रपति है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर ने अपना पहला मास्क बैंक शुरू किया है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि दिल्ली नगर निगम ने दिल्ली का पहला मास्क बैंक शुरू किया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ये जो मास्क बैंक है ना, ये चौबीसों घंटे खुला रहेगा, ठीक है, ये चौबीसों घंटे खुला रहेगा। इस बैंक से कोई भी व्यक्ति फ्री में मास्क ले सकता है। और देखो दोस्तों, बात यहाँ पर हुई है दिल्ली की, तो जो दिल्ली है इसकी राजधानी क्या है? तो न्यू दिल्ली है, ठीक है, न्यू दिल्ली है। यहाँ के सीएम कौन है? तो अरविंद केजरीवाल हैं। और यहाँ के उपराज्यपाल कौन है? तो अनिल बैजल, ठीक है, अनिल बैजल जो है यहाँ के उपराज्यपाल हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं हमारे प्रीवियस वीडियो से। क्वेश्चन में पूछा गया है कि पंद्रहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने की है। आपके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। दोस्तों यदि आप चाहें तो इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं या फिर जी ट्वेंटी जो संगठन है इसके बारे में आप डिटेल भी लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कम से कम अपने पांच दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। जो नए लोग हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में दबा लें बेल आइकन। बेल आइकन दबाने से क्या होगा कि जब भी मैं कोई लेटेस्ट और नया वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे। और देखो दोस्तों इसी प्रकार के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 क्वेश्चन की सीरीज चल रही है, यदि आप इसके सारे पार्ट एक साथ देखना चाहते हैं तो इसकी लिंक मैंने यहाँ पर आई बटन में दे दी है, ठीक है। प्लेलिस्ट बनाकर लिंक मैंने आई बटन में दे दी है और आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगी, तो आप हमारे सारे वीडियो एक साथ ज़रूर देख लें। या फिर दोस्तों अभी आपको स्क्रीन पर तीन बेहद महत्वपूर्ण वीडियो दिख रहे होंगे, इन महत्वपूर्ण वीडियो को देख लें। थैंक यू दोस्तों, मैं मिलता हूं आपको किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।